जिसके लिए ने कारवार के चप पर भाड़ मोके बन रहे हैं क्रिकेट से आपकी कमाई कहां पर होगी कौन से होटेल के शेयरों में और रोनक यहां से होगी आस्था जी समझते हैं आस्था जी विकल्प तमाम हैं एक से एक बढ़कर होटेल्स हैं और जो छोटे वाले होटेल सारे count में सबसे ज़्यादा पसंद आता है और यहाँ पे भी return मेरे सबसे अगर लंबी अबदी रहेगी तो 10-15% का उससे भी उपर के returns हमें देखने को मिलेंगे target set कर रहे हूँ 450 से 470 का देखिए अभी जो भी मैं target दे रहे हूँ 2 महीने के लिए दे रहे हूँ और यह long term में 6 महीने या उसके उपर के अगर आप समय सीमा भी रखेंगी तभी भी मुझे लगता है कि यह targets आराम से achieve होते वे नजर आएंगे अगर कोई market में बड़ी गिरावट आती है तो Indian hotel की बात करें तो इसके पीछे का कारान है देखिए इन में hotel में हमेशा average revenue पर available room हम हमेशा देखते हैं वहाँ पर बढ़िया बरोत्री हुई है occupancy rate देखी जाती है hotel में तो 67% occupancy इनकी है और जिस तरह से पहले G20 सब्मिट हुआ था इन फेक्ट जिसे हम duty contest भी कहते हैं Miss India वो भी हुआ था और अब जाके जो cricket world cup है तो उसकी वज़े से भी हमें यहाँ पर बढ़िया डेमांड देखने को मिलेगी इस industry में और इसका direct फायदा Indian hotel को होता है नजर आएगा So Indian hotel के बात करें तो ये counter सभी hotel company में सबसे better लगता है खरीदारी करने की सलाह है लिया हुआ तो फोल भी कर सकता है 450 से 470 के target है market अगर कोई सी भी वज़े से थोड़ा सा बॉलेटाइट होता है तो दो महीने के से जादा भी समय सीमा के सबसे से रखा जा सकता है जिसमें 6 महीने भी एक समय सीमा मानी जा सकती है तो उसके को ध्यान में रखते हुए इस counter पर भी खरीदारी करने की और लिया हुआ तो बने रहने की सलाह है ठीक है इंडियन होटेल्स 450, 470 के लक्ष दो महीने में 410 रुपे के आसपास के भाव इसके है EIH टार्गेट 255, लेमेटरी टार्गेट 126, 132 और शैलेट होटेल्स इसके लिए टार्गेट है 580 रुपे का